हेलो फ्रेंड, आप सभी का मेरे नए वीडियो में फिर से स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे chat GPT. Chat GPT everywhere आप सुन रहे होंगे चैट जीपीटी। जब से चैट जीपीटी लॉन्च हुआ है तब से सोशल मीडिया और प्रिंट मीडिया और जितनी भी तरह की मीडिया है पूरे वर्ल्ड वाइड ये बहुत ही फेमस हो गया है। आइए एक खास डेटा से इसके स्पीड का पता करते हैं। नेटफ्लिक्स को साढ़े तीन साल लगा था एक मिलियन सब्सक्राइबर पूरा करने में। एयरबीएन को ढाई साल लगा था एक मिलियन सब्सक्राइबर पूरा करने में। फेसबुक को टेन मंथ्स लगा था एक मिलियन सब्सक्राइबर पूरा करने में। स्पॉटिफाई को पाँच महीने लगे थे एक मिलियन सब्सक्राइबर पूरा करने में। गेस कीजिए इसने कितनी जल्दी एक मिलियन सब्सक्राइबर पूरा किया था। सिर्फ और सिर्फ पाँच दिन में एक मिलियन सब्सक्राइबर इसके पूरे हो गए थे। चैट जीपीटी है क्या, इसका फंक्शन क्या है, इसका यूज़ क्या है, ये सारा चीज़ इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो आइए समझते हैं कि सबसे पहले जानते हैं कि चैट जीपीटी है क्या। चैट जीपीटी जैसे इसके नाम से ही पता चल रहा है कि chat GPT generative pre trained transform artificial intelligence है। तो ये बेसिकली है क्या, ये तो नाम इतना टेक्निकल लग रहा है, लेकिन ये है क्या चीज़, ये करता क्या है, इसका बेसिक यूज़ क्या है, ये क्यों इतना ज़्यादा ये फेमस हो गया है, ये इसमें ऐसी क्या ख़ास बात है कि ये इतना फेमस हो गया है, ये है क्या चीज़। ये एक तरह का रोबोट है जो भी इंटरनेट पे 2021 तक जितने भी डेटा अवेलेबल हैं वो सारे डेटा इसके अंदर फीड है और ये प्री ट्रेंड है, उसी डेटा के अकॉर्डिंग ये अपनी राय, अपना आंसर करता है। जैसा कि आप कोई भी चीज़ गूगल पे सर्च करते हैं तो गूगल पे सर्च करते हैं तो उसमें आता है, पहले उसका लिंक आ जाता है, गूगल पे लिंक आ जाता है। गूगल का लिंक आने की वजह से गूगल पर्टिकुलर वेबसाइट पे, पर्टिकुलर ब्लॉग्स पे आपको उस मैसेज को, उस क्वेरीज को, उस क्वेश्चन को आंसर करने के लिए पर्टिकुलर यूआरएल पे डायरेक्ट कर देता है और उस यूआरएल पे, उस पोस्ट पे, उस वेबसाइट पे, उस ब्लॉग पे जिस तरह से भी उस क्वेश्चन का आंसर दिया होता है वो आपको दिखता है। तो वो सही भी हो सकता है, गलत भी हो सकता है, या बहुत सारे जो उस तरह के यूआरएल हैं, उस तरह के इंफॉर्मेशन अवेलेबल हैं, तो आप वहां जाके उसको सर्च करते हैं और दो चार आर्टिकल उसके बारे में पढ़ते हैं, तब जाके आपका क्वेश्चन सॉल्व होता है और आपको करेक्ट आंसर मिलता है। लेकिन चैट जीपीटी डिफरेंट चीज़ है। चैट जीपीटी ह्यूमन की तरह रेस्पॉन्ड करता है, मतलब जब भी, भी आप कोई क्वेश्चन करते हैं तो वो जो अवेलेबल उसके पास डेटा है उसका एनालिसिस करके बहुत स्मार्ट तरीके से वो आपके क्वेश्चन को आंसर कर देता है, without any link, without website, without URL details वो अपना आंसर करता है। और इसमें कहीं पे भी हाइपर लिंक नहीं होता है कि ताकि आप दूसरे वेबसाइट पे, दूसरे ब्लॉग पे जाएं। यहीं पे एकदम जहां पे आपने क्वेश्चन किया ठीक उसी के पास आपको आंसर करता है और वो जो भी उसको समझ में आता है आंसर करता है। चैट जीपीटी दुनिया का दूसरा ऐसा बोट है जिसने ट्यूरिंग टेस्ट पास किया है। ट्यूरिंग टेस्ट क्या है?
तो ट्यूरिंग टेस्ट वो चीज़ होता है कि जैसे रोबोट से कोई भी क्वेश्चन किया जाए वो आंसर करता है, तो आप कुछ देर में ही पकड़ लेते हैं कि ये चीज़ रोबोट ने आंसर किया है। आप थोड़ा सा दो चार लाइन पढ़ेंगे तो पता चल जाएगा कि ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से जनरेट किया हुआ कंटेंट है जो कि रोबोट ने आंसर किया है। लेकिन चैट जीपीटी में स्पेशलिटी क्या है, चैट जीपीटी के कंटेंट को आप पढ़ेंगे तो ये ऐसा लगेगा कि किसी इंसान ने आंसर किया है, और जब भी जब भी आप क्वेश्चन करेंगे हर बार उसका आंसर वो बदल के देगा, हर बार इम्प्रूव वर्जन में देगा, हर बार बेटर क्वालिटी का आंसर देगा। ऐसा नहीं कि उसने चार चीज़ें कुछ एक्स वाई जेड के बारे में बताई फिर अगली बार वो चार चीज़ें सेम होगी, नहीं, वो यूनिक आंसर करता है, हर बार यूनिक आंसर करता है। ये चैट जीपीटी की ये खासियत है। और प्रॉपर वे में प्रॉपर वे में सीक्वेंस में एक बहुत ही प्रोफेशनल तरीके से आपको कंटेंट देता है। अब आइए आगे समझते हैं कि जैसा कि हम लोगों ने जाना था कि गूगल क्या करता है कि गूगल एक सर्च इंजन है, वो डिफरेंट डिफरेंट जितने भी डेटा इंटरनेट पे अवेलेबल हैं, डिफरेंट डिफरेंट सर्वर पे अवेलेबल हैं, डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट पे, ब्लॉग्स पे, जितने भी जगह पे है, तो गूगल क्या करता है, सर्च करके वो लिंक्स को इकट्ठा कर देता है, लिंक को समराइज वे में आपको प्रोवाइड कर देता है और उस लिंक पे आप क्लिक करके सारे इन्फॉर्मेशन को देखते हैं। गूगल ने भी बहुत सारा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का सॉफ्टवेयर डेवलप कर रखा है जो कि गूगल का ही हिस्सा है यूट्यूब या गूगल सर्च इंजन। तो इसमें भी उसी तरह के बोट्स काम करते हैं, लेकिन इसकी थ्योरी डिफरेंट है और ओपन एआई की थ्योरी डिफरेंट है। जिस कंपनी ने चैट जीपीटी को डेवलप किया है उसका नाम है ओपन एआई और इसका फाउंडेशन 2015 में हुआ था। इसके फाउंडर्स सैम ऑल्टमैन और एलन मस्क ने मिलके किया था। 2018 में एलन मस्क ने इस कंपनी को छोड़ दिया था अपने टेस्ला पे फोकस करने के लिए। चैट जीपीटी के पीछे माइक्रोसॉफ्ट कंपनी की फंडिंग है। चैट जीपीटी का बेसिक फीचर क्या है, बेसिक यूज़ क्या है, उसको जानते हैं पहले। तो चैट जीपीटी कंटेंट राइटिंग बहुत आसानी से कर लेता है। चैट जीपीटी बोट के जैसा रेस्पॉन्स करता है, जो भी आप क्वेश्चन करेंगे उसका आंसर करेगा। जैसे स्टूडेंट के लिए अगर स्टूडेंट असाइनमेंट कुछ बोलते हैं, टाइप करते हैं किसी क्वेश्चन का, तो वो आंसर करता है। चैट जीपीटी सॉफ्टवेयर कोडिंग करता है। चैट जीपीटी में आप कमांड डालेंगे तो वो सॉफ्टवेयर कोडिंग करके दे देगा। चैट जीपीटी ब्लॉगिंग के लिए कंटेंट रेडी कर सकता है। चैट जीपीटी वेबसाइट डेवलपमेंट में सपोर्ट कर सकता है। चैट जीपीटी फाइनेंशियल एडवाइस दे सकता है। मतलब आप अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग उससे क्वेश्चन करें, वो आपको आंसर करके देगा। फाइनेंशियल सजेशन। चैट जीपीटी का यूज़ हेल्थ सेंटर में भी होगा, वहाँ पे डेटा एनालिसिस में उसका इस्तेमाल होगा। आने वाले टाइम में चैट जीपीटी से फुल स्क्रिप्ट लिखा जा सकता है। अभी चैट जीपीटी का जो पब्लिक में वर्जन अवेलेबल है chat GPT three and chat GPT four available है। तो चैट जीपीटी थ्री ही फ्री है, फ्री में आप चैट जीपीटी थ्री को यूज़ कर सकते हैं, लेकिन चैट जीपीटी फोर वो पेड वर्जन में अभी अवेलेबल है पब्लिक डोमेन में। तो आप चैट जीपीटी थ्री आसानी से यूज़ कर सकते हैं। उसमें बहुत सारे ऑप्शंस हैं जो कि अभी यूज़ करने के लिए काफ़ी हैं। एक्चुअली चैट जीपीटी हर चीज़ का आंसर ह्यूमन की तरह करता है। तो इसमें थ्रेट्स क्या है? तो जैसे कि जो जॉब्स लाइक कोडिंग के जॉब हुआ, कंटेंट राइटिंग के जॉब हुए, वेबसाइट डेवलपमेंट्स का जॉब हुआ, तो ये थोड़ा बहुत प्रॉब्लम में आ सकता है। लेकिन इसमें एक स्मार्ट कैच है, वो ये चीज़ है, कंटेंट राइटिंग या ब्लॉगिंग या दूसरे भी कोई भी चीज़ जहाँ पे चैट जीपीटी रिप्लेस कर सकता है, तो चैट जीपीटी बहुत सारे जॉब भी क्रिएट करेगा। आने वाले टाइम में वो चीज़ें भी आपको पता चल जाएगी कि चैट जीपीटी क्या-क्या नई चीज़ें कर सकता है, क्योंकि इसमें कंटिन्यूअस डेवलपमेंट हो रहा है और नए ऑप्शंस हमेशा अपलोड होते चले जा रहे हैं। चैट जीपीटी के कुछ लिमिटेशंस हैं, वो लिमिटेशंस क्या हैं? जैसे चैट जीपीटी 2021 के बाद का डेटा नहीं दे सकता। आप उससे लेटेस्ट कोई इन्फॉर्मेशन पूछेंगे, लेटेस्ट अपडेट पूछेंगे, लेटेस्ट न्यूज़ पूछेंगे, करंट अफेयर्स की चीज़ें जो कि 2021 के बाद की हैं वो उसको नहीं पता। वो उससे पहले का डेटा आपको बताएगा, वो उसके सर्वर में उसके पहले का डेटा फीड है वही डेटा वो बताएगा। आगे इसमें डेवलपमेंट क्या है कि क्या आपको लगता है कि गूगल को ये जानकारी नहीं थी? ये जब 2015 से चला रहा है, इसमें कंटिन्यूअस काम कर रहा है, माइक्रोसॉफ्ट इन्वॉल्व है, एलन मस्क इसमें लगे हुए हैं, तो क्या गूगल को इसका पता नहीं था? गूगल को ज़रूर इसका पता होगा। लेकिन जो चैट जीपीटी के फीचर्स हैं वो गूगल उन सारे फीचर्स को यूज़ करने के बाद गूगल अपने वेबसाइट्स को, अपने जो भी मोनेटाइजेशन के सिस्टम्स हैं उसमें वो लिमिटेशन पैदा कर रहा है। क्योंकि गूगल ज़्यादातर जो गूगल काम करता है वो पेजेस पे काम करता है, लिंक पे काम करता है, हाइपर लिंक पे काम करता है। चैट जीपीटी इस तरह का कोई भी इसमें प्लेटफॉर्म प्रोवाइड नहीं करता है, जिसकी वजह से वो मोनेटाइजेशन में दिक्कत होती है। मोनेटाइजेशन इसको नहीं कर सकते। चैट जीपीटी के चैट जीपीटी के कंटेंट को वहीं पे मोनेटाइजेशन नहीं कर सकते। अब बाद में इसका मैनिपुलेशन करके कहीं पे वेबसाइट पे पेस्ट करके या इसका लिंक क्रिएट करके वो सारी चीज़ें आप कर सकते हैं, लेकिन जो एग्जिस्टिंग गेटअप है इसका, चैट जीपीटी का जो फर्स्ट प्लेटफॉर्म है, चैट जीपीटी का जो इंटरफेस है, वहाँ पे कहीं पे भी मोनेटाइजेशन का ऑप्शन नहीं दिखता है। आने वाले टाइम में मोनेटाइजेशन के बहुत सारे ऑप्शंस क्रिएट हो सकते हैं, जैसे chat GPT four already paid subscription में है, तो वहाँ पे ऑलरेडी वो पेड सब्सक्रिप्शन से पैसे अर्न कर रहा है। गूगल का और चैट जीपीटी का कंप्लीटली डिफरेंट टाइप का कॉन्सेप्ट है। तो क्या गूगल को चैट जीपीटी किल कर देगा? ऐसा नहीं होगा। एक्चुअली जब से ये सारी चीज़ें बाहर आई है, पब्लिक डोमेन में आई हैं, गूगल भी इस पे काम कर रहा है और गूगल भी एक प्रोडक्ट लॉन्च कर चुका है, लेकिन वो लिमिटेड एक्सेस में है, वो ट्रायल वर्जन में है, उस पर रिसर्च एंड डेवलपमेंट कर रहा है, वो बीटा वर्जन में काम कर रहा है, वो पब्लिक डोमेन में ओपन एक्सेस नहीं है। उसका नाम है बार्ड। सुंदर पिचाई जी ने बार्ड के बारे में ये बोला है कि उसमें इस तरह की कोई लिमिटेशन नहीं होगी जो कि वो लेटेस्ट डेटा नहीं बता सकता है। तो बार्ड, गूगल का जो बार्ड है वो अभी आ रहा है, वो आने में अभी वक्त है। गूगल बार्ड से बहुत ही ज़्यादा लोगों को उम्मीद है पता नहीं आने के बाद वो किस तरह का रिस्पॉन्ड होगा। जब पब्लिक डोमेन में आने के बाद बहुत सारी चीज़ें एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा भी हो सकती हैं, बहुत सारी चीज़ें कम भी हो सकती हैं। तो वो गूगल जब लॉन्च करेगा तभी कुछ कुछ पता चलेगा कि गूगल बार्ड कितना ज़्यादा सक्सेसफुल है या फेलियर है या क्या होगा। अभी गूगल बार्ड के बारे में ज़्यादा चीज़ें डिस्कस करना, ज़्यादा बात करना यूजलेस है। वजह क्या है कि गूगल बार्ड अभी पब्लिक डोमेन में मौजूद ही नहीं है, तो इसलिए गूगल बार्ड के इंफॉर्मेशंस बहुत ज़्यादा इंटरनेट पे अवेलेबल नहीं है। चैट जीपीटी के जहाँ पे भी आप देखें, प्रिंट मीडिया, डिजिटल मीडिया, किसी भी तरह का मीडिया हो, हर जगह अभी chat GPT open AI available है। तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you, thanks for watching this channel.